नमस्कार दोस्तों, क्राइम की दुनिया में आप सबका स्वागत है। मैं नवीन कुमार। आज की जो सच्ची घटना है लखनऊ के इंदिरा नगर की, ये वारदात 25 मई 2024 की है। इंदिरा नगर के सेक्टर 20 के मकान 2031 में रिटायर्ड आईएएस देवेंद्र दुबे अपनी पत्नी मोहिनी दुबे के साथ रहते हैं। देवेंद्र दुबे ने दो शादी की थी। देवेंद्र की पहली पत्नी मीना की 2004 में मौत हो गई थी। 2007 में उन्होंने कैंट सदर निवासी मोहिनी से दूसरी शादी की। मोहिनी महिला सशक्तिकरण संबंधी एनजीओ चलाती थीं। देवेंद्र 2009 में सेवानिवृत्त हुए थे। देवेंद्र प्रयागराज के मंडलायुक्त के साथ रायबरेली व कई जिलों के डीएम रह चुके हैं। देवेंद्र के पहली पत्नी से दो बेटे हैं, जिसमें बड़ा बेटा प्रांजल है, जो परिवार के साथ नोएडा में रहते हैं। पिता के दूसरी शादी करने के बाद से एक तरह से उन्होंने खुद को अलग कर लिया था। पिता से मतलब नहीं रखते हैं। वहीं छोटा बेटा प्रतीक तकरोही में रहते हैं। एसीपी गाजीपुर के मुताबिक शराब के लती प्रतीक को देवेंद्र ने बेदखल किया है। मोहिनी से देवेंद्र को कोई बच्चा नहीं है। साल 2009 में कमिश्नर पद से रिटायर हुए देवेंद्र दुबे के इस घर में पत्नी मोहिनी ही रहते हैं। देवेंद्र के घर पर आठ कर्मचारी काम करने आते थे। इसमें ड्राइवर अखिलेश व उसका भाई रवि के अलावा इंद्रपाल, सुनीता कुमारी, संजू कुमार, एक सफाई कर्मी भी हैं। सुबह करीब सात बजे देवेंद्र दुबे अपने दोस्तों के साथ गोल्फ खेलने निकल गए। देवेंद्र गोल्फ खेलकर घर पहुंचे तो पहली मंजिल पर पत्नी का शव पड़ा देखा। दुपट्टे से गला कसा था और सिर पर भारी चीज से वार किया गया था। उन्होंने देखा कि घर का दरवाजा खुला था, अलमारियां भी खुली थीं। वहीं इसकी सूचना उन्होंने तुरंत पुलिस को दी। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर गाजीपुर पुलिस डीसीपी ईस्ट के साथ joint police commissioner Akash Kulhari भी मौके पर पहुंचे। फॉरेंसिक और डॉग स्क्वाड की टीमों को बुलाया गया। फॉरेंसिक टीम ने घटनास्थल की करीब दो घंटे तक छानबीन की, फिंगरप्रिंट भी लिए। डॉग स्क्वाड घर से निकलने के बाद आसपास घूमता रहा। पुलिस की टीम ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस वालों ने देवेंद्र दुबे से पूछताछ की। पूछताछ में पता चला कि हालांकि इससे कोई ठोस सुराग नहीं लग सका है। वहीं इसकी सूचना मिलते ही इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही मौके से पहुंची पुलिस की टीम ने जांच शुरू कर दी। पुलिस कई संदिग्धों से पूछताछ भी कर रही है।
वहीं आसपास रहने वाले लोगों से पूछताछ के साथ ही वहां के सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले जा रहे थे। दूध वाले से लेकर घर में काम करने वाले तो ड्राइवर, माली, नौकरानी सभी से अफसरों ने पूछताछ की। देवेंद्र सुबह करीब सात बजे घर से निकले थे। इसके बारह मिनट बाद दूधिया इमरान देवेंद्र के घर दूध लेने आया था। दूधिये के मुताबिक मोहिनी ने उससे दूध लिया और घर के अंदर चली गईं। दूध वाले से पूछताछ करने के बाद ड्राइवर से पूछताछ की। पूछताछ में ड्राइवर ने बताया, सुबह करीब सात बजे मैं साहब के साथ गया था। साढ़े नौ बजे साहब के साथ घर लौटा। मेन गेट खुला था। हमें लगा स्वीपर कुछ काम कर रहा होगा। साहब ऊपर चले गए, मैं गाड़ी की चाबी रखने के लिए गया। ऊपर से साहब चिल्लाए, बोले, रवि जल्दी इधर आओ। गए तो मैडम वहां गिरी पड़ी थीं। हमने अपने भाई को फोन किया, फिर मैडम के भाइयों को फोन कर बुलाया, जो लखनऊ के सदर बाजार में रहते हैं। साहब ने बोला 112 नंबर डायल करके पुलिस को बुलाओ। फिर हमने पुलिस को सूचना दी। पुलिस सूत्रों के मुताबिक दूध वाले के जाने के बाद सात पंद्रह से सात बीस बजे के बीच बदमाश देवेंद्र के घर पहुंचे और करीब आठ बजे बदमाश घर से बाहर निकल गए। लगभग 45 मिनट तक घर में रहने के दौरान बदमाशों ने मोहिनी की हत्या की और जेवरात लूटे। पुलिस के मुताबिक किचन में दूध रखा हुआ था, गैस जल रही थी। अंदेशा है कि जब मोहिनी दूध गर्म करने किचन में पहुंची और गैस जलाई थी, उसी दौरान बदमाशों ने उन पर हमला कर दिया। इससे गैस जलती रह गई। देवेंद्र ने जेवर गायब होने की बात कही, लेकिन जेवरात कितने के हैं ये नहीं बता सके हैं,
वह मोहिनी की मौत से सदमे में है।
इसलिए कुछ ज्यादा बता नहीं सके हैं। मोहिनी ने जेवरात पहने थे, उनमें से सिर्फ हीरे की अंगूठी बदमाश ले गए हैं। पांच लाख रुपए की ये अंगूठी कुछ महीने पहले देवेंद्र ने मोहिनी को गिफ्ट की थी। परिवार वालों ने बताया कि जब भी देवेंद्र घर से बाहर जाते थे, मोहिनी तुरंत घर के सभी दरवाजों को बंद कर लेती थीं। अगर कोई आता भी था तो तस्दीक करने के बाद ही वह दरवाजा खोलती थीं। साफ है कि कोई परिचित आया, तभी मोहिनी ने दरवाजा खोला। पूर्व आईएएस देवेंद्रनाथ मूल रूप से कन्नौज के निवासी हैं और इंदिरा नगर सेक्टर 22 में अपनी पत्नी के साथ रहते थे। पुलिस ने हत्या और लूट का मामला दर्ज कर लिया है और क्राइम ब्रांच की चार टीमें पुलिस और डीसीपी की सर्विलांस टीमों को घटना की जांच में लगाया है। जांच के दौरान पुलिस को पड़ोसी के घर में लगे सीसीटीवी कैमरे में दो संदिग्धों की फुटेज मिली।
सीसीटीवी फुटेज में नीले रंग की एक स्कूटी कैद हुई, जिस पर सवार होकर दो आरोपी के साथ लूट और हत्या की वारदात को अंजाम देकर फरार हुए। दो ड्राइवरों और चार नौकरों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही थी। पुलिस का मानना था कि वारदात में कोई करीबी व्यक्ति शामिल हो सकता है। शनिवार को ही मोहिनी दुबे के शव का अंतिम संस्कार कर दिया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पता चला, मोहिनी की हत्या पीछे से गला दबाकर की गई। सिर और पीठ पर भी चोट के निशान हैं। मोहिनी परिवार में बहुत रिजर्व रहती थीं। उनके कमरे में सीमित लोगों की ही एंट्री थी। यहां तक नौकर भी उनके कमरे में बिना परमिशन नहीं जाते थे। घटना के समय मोहिनी ने दरवाजा खोला, तभी हत्यारा कमरे में एंट्री कर पाया। सीसीटीवी और मौके से तमाम ऐसे साक्ष्य जुटा लिए हैं, जिसके जरिए हत्यारे को आइडेंटिफाई कर लिया गया था। देवेंद्र नाथ दुबे ने पंद्रह दिन पहले गोमती नगर में नब्बे लाख रुपए का फ्लैट बेचा था। ये पैसा मोहिनी ने अपने पास रख लिया था, लेकिन वो पैसे किसी को देना नहीं चाहती थीं। देवेंद्र नाथ दुबे ने भी पत्नी मोहिनी दुबे को समझाने की कोशिश की थी कि इस पैसों में सबका हक है। बेचे गए फ्लैट के रुपए बंटवारे को लेकर परिवार में तनाव चल रहा था। गोमती नगर में नब्बे लाख का रुपए फ्लैट बेचा गया, जिसका बंटवारा पूरा नहीं हुआ था। बताया जा रहा है, हत्या के बाद में मोहिनी की अलमारी से जेवर भी गायब हुए हैं। पुलिस की जांच में यह भी सामने आया कि मोहिनी दुबे के पास रिटायर्ड आईएएस की पहली पत्नी के भी जेवर और अपनी शादी के समय के जेवर भी थे। हत्यारा घर का जानकार था, यही वजह है उसने पहले हत्या की, फिर अलमारी से जेवर और कैश लेकर भाग गया। पुलिस की जांच में यह बात सामने आई थी कि हत्यारे मेन रास्ते से आए थे। इससे यह साफ हो रहा है कि घर में एंट्री करने वाला और घटना को अंजाम देने वाला पूरी तैयारी के साथ आया था। वह घर में रहने वाले लोगों के बारे में पूरी जानकारी रखता था। उसको यह भी पता था कि कौन सा सामान कहाँ रखा है, इसलिए वह सीसीटीवी का डीवीआर ही उखाड़ ले गया। पुलिस जांच में सामने आया कि सुबह सात बजे देवेंद्र नाथ दुबे अपने ड्राइवर के साथ गोल्फ क्लब के लिए निकले। इसके बाद घर में करीब साढ़े सात बजे पहुंचे दूधिया ने मोहिनी को दूध दिया। करीब नौ बजे देवेंद्रनाथ वापस घर पहुंचे। इस दौरान बाथरूम के पास शव पड़ा मिला। पुलिस का कहना था कि करीब साढ़े सात बजे मोहिनी की हत्या हुई। हत्या के दौरान गैस पर रखा दूध भी उबल रहा था। मोहिनी दुबे के हत्यारों तक पहुंचने के लिए पुलिस ने शहर भर की 1060 नीली स्कूटियां चेक की थीं। उस नीले रंग की स्कूटी तक पहुंचना पुलिस के लिए चुनौती बन गया था।
आरोपियों तक पहुंचने के लिए जॉइंट कमिश्नर क्राइम आकाश कुलिहर ने एसीपी गाजीपुर विकास जायसवाल की निगरानी में एक टीम गठित की। करीब 500 सीसीटीवी फुटेज देखने के बाद नीली स्कूटी तक पहुंचने के लिए पुलिस ने शहर की सभी नीली स्कूटियों का ब्यौरा निकलवाया। पता चला कि शहर में 1060 नीले रंग की डेस्टिनी स्कूटी रजिस्टर्ड हैं, जिसके बाद सभी स्कूटियों की स्क्रीनिंग की गई और इनके मालिकों का नाम और पता निकलवाया गया। आखिरकार पुलिस उस स्कूटी तक पहुंचने में कामयाब हो गई, जिस पर बैठकर हत्या का आरोपी ड्राइवर अपने दोस्त रंजीत संग फरार हुआ। आरोपी इतने शातिर थे कि उन्होंने स्कूटी की नंबर प्लेट ही मोड़ दी थी, जिसके बाद इस तक पहुंचना पुलिस के लिए बड़ी चुनौती बन गया। फुटेज में स्कूटी पर पीछे बैठे शख्स की पहचान रंजीत के रूप में हुई। उसने कुछ देर के लिए अपना हेलमेट उतारा था, जिसके बाद उसकी पहचान आसान हो गई और वह पुलिस के हत्थे चढ़ गया। कड़ी से कड़ी जुड़ती गई और इस हत्याकांड की एक एक परत खुलती गई। स्कूटी पर पीछे बैठे रंजीत ने पीठ पर एक बैग लटकाया हुआ था। जब रंजित को गिरफ्तार किया गया तब ड्राइवर अखिलेश का नाम सामने आया। अखिलेश को भी पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। अखिलेश ने बताया कि साथी रंजीत के साथ मिलकर करीब एक करोड़ के जेवर लूटने के बाद उनकी पत्नी मोहिनी की हत्या की थी। इसमें अखिलेश का भाई रवि भी शामिल था। दोनों भाई देवेंद्र नाथ दुबे के घर तेरह वर्ष से नौकरी कर रहे थे। देवेंद्र और उनकी पत्नी दोनों ड्राइवरों पर बहुत भरोसा करते थे, लेकिन उनको क्या पता था एक दिन यही विश्वासघात करेंगे। अखिलेश टीबी का मरीज है और उस पर तीन लाख रुपए की उधारी थी। अखिलेश ने भाई रवि के साथ मिलकर पंद्रह दिन पहले लूट की साजिश रची थी। इसमें अपने पड़ोसी रंजीत को भी शामिल किया। 25 मई यानी शनिवार सुबह देवेंद्र को रविकार से गोल्फ क्लब के लिए जैसे निकला अखिलेश और रंजीत घर पहुंच गए। मोहिनी ने जाली से अखिलेश को देखा तो दरवाजा खोल दिया। मौका देखकर अखिलेश ने पेचकस से मोहिनी के सिर पर कई बार वार कर हत्या कर दी। फिर जिंदा रहने की कोई गुंजाइश तो नहीं, यह चेक करने के लिए उनके मुंह पर एक मग पानी उड़ेल दिया। जिंदा बचने की किसी भी संभावना को खत्म करने के लिए हत्यारों ने मोहिनी का मुंह और नाक भी कुछ देर बंद करके रखी। हैवानियत की हद तो तब पार हो गई जब आरोपियों ने मोहिनी के सिर को पेचकस से गोद डाला। इस दौरान जब उनको तसल्ली हो गई कि मोहिनी अब जिंदा नहीं है। हैरानी की बात यह है कि मोहिनी आसानी से दरवाजा नहीं खोलती थीं। परिचितों को देखकर ही उन्होंने ताला खोल दिया था, जो कि उनके लिए जानलेवा साबित हुआ।
फिर अलमारियों से करीब एक करोड़ रुपए के जेवर व विदेशी मुद्रा समेटने के बाद सबूत मिटाने की कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। ड्राइवर अखिलेश और उसके दोस्त रंजीत ने अपने फिंगरप्रिंट मिटाने के लिए दरवाजों और अलमारी की कुंडी तक से निशान गीले कपड़े से पोंछ दिए, ताकि कोई उन तक पहुंचे ही नहीं। उनके जूते के निशान किसी को न मिलें, इसके लिए उन्होंने फर्श पर पोंछा तक लगा दिया। यहां तक कि अलमारी के भीतर रखे ज्वेलरी बॉक्स को भी गीले कपड़े से पोंछ दिया। सीसीटीवी का डीवीआर भी निकालकर बैग में रखा और स्कूटी से निकल गए। लेकिन पुलिस तो पुलिस है, उसके हाथ आरोपियों तक पहुंच ही गए। रवि गोल्फ क्लब से देवेंद्र को लेकर घर पहुंचता है तो ड्रेसिंग रूम में मोहिनी का शव पड़ा रहता है। इस बीच रंजीत को छोड़कर अखिलेश भी वापस देवेंद्र के घर पहुंच जाता है। अखिलेश ही पुलिस चौकी जाकर घटना की जानकारी देता है। तफ्तीश में लगी पुलिस को सीसीटीवी कैमरों से सुराग मिलता है। इसके बाद रवि, अखिलेश और रंजीत से कड़ाई से पूछताछ होती है तो हत्या और लूट की कड़ियां खुलती चली जाती हैं। रंजीत ने बताया कि उसने कुकरैल के जंगल में बैग गड्ढे में छिपा दिया है। पुलिस टीम तीनों को लेकर माल बरामदगी के लिए जंगल में पहुंचते हैं। बैग में एक लोडेड तमंचा भी रखा होता है। बैग गड्ढे से निकालने के दौरान अखिलेश तमंचा निकालता है और पुलिस टीम पर फायर कर देता है, जिससे सिपाही बालकूंज घायल हो जाता है। पुलिस की जवाबी फायरिंग में अखिलेश के पैर में गोली लगती है। उनको अस्पताल भेजा गया है। देवेंद्र और उनकी पत्नी दोनों ड्राइवरों पर बहुत भरोसा करते थे, लेकिन उनको क्या पता था एक दिन यही विश्वासघात करेंगे। देवेंद्र को अखिलेश और रवि पर पूरा भरोसा था। उन्होंने ड्राइवरों के कई सालों से घर में काम करने और विश्वासपात्र होने की बात भी कही थी, लेकिन पुलिस की जांच में अखिलेश और उसके भाई रवि की भूमिका खुलकर सामने आ गई थी। देवेंद्र की कॉलोनी की तरह अखिलेश और रवि के पड़ोसी व रिश्तेदार भी इस घटना से दंग रह गए हैं। देवेंद्रनाथ दुबे के घर में तेरह साल से ड्राइवर रहा, अखिलेश ऐसा कर देगा, इस बारे में उन्हें विश्वास नहीं हुआ। सोमवार को पुलिस ने अखिलेश से देवेंद्रनाथ दुबे का सामना कराया था तो वह उससे यही बोले थे कि ये क्या कर दिया तुमने। ड्राइवर अखिलेश कैंट राजीव नगर घोसियाना का रहने वाला है। तेरह साल का विश्वास तोड़ दिया। अखिलेश ने पुलिस से कबूला कि कुछ माह पहले उसे टीबी की बीमारी होने का पता चला था। इलाज के लिए तीन लाख कर्ज लिया था। इसे चुकाने के लिए देवेंद्र से रुपये मांगे थे, लेकिन मदद नहीं मिली। कुछ समय पहले किसी छोटी बात पर मालकिन ने उसे डांट दिया तो वह नाराज था। आरोपी ड्राइवर अपने रिटायर्ड आईएएस मालिक से खफा चल रहा था।
दरअसल उसकी शादी कुछ महीने पहले ही हुई थी। मालिक ने शादी में बढ़िया मदद करने का भरोसा दिया था, लेकिन उसे सिर्फ इक्कीस हजार रुपए ही दिए। बस यही बात अखिलेश को चुभ गई और उसने मालकिन मोहिनी दुबे के कत्ल और घर में लूट की साजिश रच डाली। तीनों आरोपी पुलिस हिरासत में हैं। अखिलेश ने गुस्से के चलते देवेंद्र नाथ दुबे की पत्नी का खून किया। अगर देवेंद्र नाथ उसको टाइम पर पैसे भी दे देते, तब भी लालच के चलते उनकी पत्नी की हत्या कर देता। रही बात भरोसे की, तो आज के जमाने में हम आंख बंद करके लोगों पर भरोसा करते हैं, लेकिन वही लोग लालच के चलते हमारा भरोसा तोड़ देते हैं। दुनिया का दस्तूर है, जिन पर ज्यादा भरोसा करोगे वही आपका भरोसा तोड़ेगा। आज की कहानी आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना। क्राइम की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही दिल दहला देने वाली कहानियों के लिए हमारे साथ लगातार जुड़े रहें।